दोस्तों, एक लड़का किसी घर में चोरी करने के लिए घुसता है, लेकिन अंदर घुसते उसकी नीयत बदल जाती है, क्योंकि वो एक विधवा का घर होता है और विधवा अपनी चारपाई पर सोई हुई थी। जब वो देखता है लड़का उसको तो उसे देखता ही रह जाता है। वो उसकी खूबसूरती का दीवाना हो जाता है। तीस साल की वो नौजवान खूबसूरत विधवा औरत अपने चारपाई पर अकेले सो रही थी। वो इधर उधर नज़र दौड़ाता है तो उस घर में और कोई नहीं होता है। फिर वो जो काम करने के लिए आया था, वो काम भूल जाता है और उसके बाद उसके मन में कुछ और ही आग उमड़ने लगती है। वो धीरे से जाता है, उस चारपाई के बगल में बैठ जाता है और उस महिला को इधर उधर छूने लगता है। लेकिन दोस्तों, तभी उस महिला की आँख खुल जाती है। वो चौंक कर उठकर बैठ जाती है और जो चोर था वो घबरा कर उसके चारपाई के नीचे सरक जाता है। लेकिन महिला को आभास हो जाता है कि उसके कमरे में कोई तो आया है और उसके बाद फिर वो लेट जाती है। दोस्तों, फिर उसके बाद क्या होता है, बहुत ही दिलचस्प कहानी, बहुत ही शानदार कहानी है। आइए जानते हैं पूरी कहानी वीडियो में, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस वही रिक्वेस्ट कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, ये कहानी है उत्तराखंड के चमोली ज़िले की। एक छोटा सा गाँव होता है, 20-25 घर उस गाँव में होते हैं। सारे घर दूर दूर थे क्योंकि पहाड़ी का इलाका था और बहुत ही मुश्किल से लोगों को घर जमा बनाने के लिए थोड़ी थोड़ी ज़मीन मिली हुई थी, तो इसीलिए दूर दूर पर लोग घर बनाकर रह रहे थे। पूरे गाँव को एक पतला सा रास्ता जोड़ रहा था और एक दिन एक दूसरे दूर गाँव का एक लड़का रात का फ़ायदा उठाकर उस गाँव में चोरी करने के लिए घुसता है और जब आता है तो एक घर में घुस जाता है, कुछ सामान चोरी करता है, पैसे चोरी करता है। तभी वो देखता है कि अभी रात बहुत बची है, दो बजे का वक्त हो रहा था। सोचता है चलो इसी लागे किसी और घर में हाथ साफ कर लिया जाए। फिर दोस्तों, वो लड़का जिसका नाम मुकेश होता है, वो एक उस विधवा के घर में घुसता है। दो कमरों का वो घर होता है। तीस साल की नौजवान खूबसूरत विधवा उस घर में अकेली रहती थी। जब वो घर के अंदर घुसता है, कमरे के अंदर घुसता है, तो धीमी धीमी रोशनी जल रही थी और अपनी चारपाई पर वो औरत सो रही थी। वो उसको देखता है तो देखते ही रह जाता है, लेकिन फिर सोचता है कि जो करने आए हैं पहले वो तो करें। लेकिन फिर वो देखता है, इधर उधर नजर दौड़ाता है तो घर में कोई सामान नहीं था, ना तो कोई अलमारी थी, ना तो कोई बॉक्स था। इधर उधर डब्बे पड़े थे। फिर वो सोचता है डब्बों को खोलकर धीरे से देखता है, हाथ डालता है तो किसी में दाल था, किसी में चावल था। इसके अलावा फिर वो दूसरे कमरे में जाता है तो वहाँ पर सिर्फ कपड़े थे और उसके अलावा कुछ नहीं था, और उसके अलावा कोई और सदस्य भी उस घर में नहीं था। अब दोस्तों, यहीं से फिर वो उस कमरे में आ जाता है जहाँ पर वो महिला सोई हुई थी।
वो उसे निहारता है और उसके मन में एक अलग ही भावना उमड़ने लगती है। वो सोचता है कि यहाँ पर दूर दूर घर हैं, सर्दियों का महीना है, चारों तरफ ओस ही ओस है, कोहरा है, तो क्यों ना जो है इसके साथ कुछ किया जाए।
महर्षि दधीची की हड्डियों से कौन कौन से अस्त्र बनाए गए थे और वो अस्त्र किसको मिले थे? और वो अस्त्र किसको मिले थे? आइए दोस्तों आपको बताते हैं।
अब वो सोचता है कि अगर मैं जबरदस्ती करता हूँ तो वैसे भी कोई इसको बचाने वाला नहीं आएगा, लेकिन जबरदस्ती करने से क्या फायदा है, रजामंदी से ही कुछ किया जाए।
दोस्तों देवताओं के अस्त्र असुरों के हाथ में ना पड़ जाए, इसी कारण महर्षि दधीची ने उन सभी दिव्य अस्त्रों को जल में घोलकर पी लिया था। इससे उन सभी अस्त्रों की शक्ति उनकी हड्डियों में आ गई।
दोस्तों यही सोचकर अब उसके मन में जो पाप सवार था उसके आगे वो कुछ सोच ही नहीं पा रहा था।
जब युद्ध में देवता हारने लगे तब वे अपने अस्त्र महर्षि
यही सोचकर उस चारपाई के बगल में जाता है और उस महिला को इधर उधर छूने लगता है कि शायद इसकी आंख अगर खुल जाएगी तो मैं इससे कुछ कहूंगा।
जब युद्ध में देवता हारने लगे तब वे अपने अस्त्र महर्षि दधीची से मांगने गए, किंतु उन्होंने कहा कि वे सभी अस्त्र उनकी हड्डियों में साम उनकी हड्डियों में समाहित हो गए हैं, इसी कारण वे उनकी हड्डियों से अपने अपने अस्त्र बना लें।
लेकिन दोस्तों वो हड़बड़ा के अपना हाथ फैलाती है, उसे आभास हो जाता है कि जैसे उसके साथ कोई कुछ करने की कोशिश कर रहा है। वो उठ के बैठ जाती है।
ये कहकर उन्होंने अपने प्राण त्याग दिया और उनकी अस्थियों से विश्वकर्मा भगवान ने वज्र सहित सभी देवताओं के अस्त्र बनाए।
उस महिला का नाम रूबी होता है। रूबी उठकर बैठ जाती है तो जो चोर था, मुकेश था, वो घबरा जाता है और डर जाता है बुरी तरीके से और उसके चारपाई के नीचे सरक जाता है।
उसी वज्र की सहायता से इंद्र ने वृत्त को अन्य और
वो महिला सोचती है कि कौन आया था इस कमरे में, इधर उधर देखती है, फिर सोचती है शायद उसने कोई डरावना सपना देखा है।
इंद्र ने वृत्त को और अन्य देवताओं ने असुरों को परास्त किया।
फिर वो उठती है, जाती है, एक गिलास पानी पीती है जो कि बगल में ही रखा था, और उसके बाद फिर आकर अपनी चारपाई पर सो जाती है।
उनकी मृत्यु के बाद उनकी पत्नी उनके साथ सती होने के तत्पर हुई, किंतु उस समय वे गर्भवती थी, इसीलिए इंद्र ने उन्हें ऐसा करने से मना कर दिया।
अब वो सो जाती है, लेकिन दोस्तों इतने में जो है आधे घंटे बीत चुके थे और नीचे जो मुकेश चारपाई के नीचे था दोस्तों वो भी सो जाता है और बिल्कुल बेहोशी की हालत में सो जाता है।
किंतु जब किंतु जब वे नहीं मानी तो इंद्र ने उनसे किंतु जब वे नहीं मानी तो इंद्र ने उनके उनके किंतु जब वे नहीं मानी तो इंद्र ने उनसे उनके गर्भ को मांग लिया।
रात के तीन चार बज रहे थे, उसे बहुत गहरी नींद आ जाती है। अब दोस्तों जब सुबह होता है तो जो रूबी थी उसका सबसे पहला काम था झाड़ू लेकर वो अपना घर बहारती थी, इधर उधर साफ सफाई करती थी।
इस पर इंद्र को अपना गर्भ दे दिया। इस पर इंद्र को अपना गर्भ दे वे अपने पति के साथ सती हो गए।
तभी वो घर के बाहर निकलती है अपना झाड़ू लेकर।
बाद में इंद्र ने उस गर्भ को पीपल को संभालने दिया।
तो कुछ औरतें हैं जो पुरुषों के उठने से पहले उठ जाती हैं और वो पहाड़ी पर जा रही थी अपने बाथरूम वगैरह के लिए।
बाद में इंद्र ने उस गर्भ को
तो वो रास्ते में रूबी से मिलती हैं, क्योंकि एक ही रास्ता था, उससे पूछती हैं कि अरे रात को पूरे गांव में हल्ला मचा हुआ है, कोई रात को चोर आया था, फलाने के घर में चोरी करके गया है, तो जरा देख लो कहीं तुम्हारे घर में भी तो कुछ चोरी वगैरह नहीं हुई है।
बाद में इंद्र ने उस गर्भ को पीपल को संभालने को दिया। समय आने पर उससे एक बालक का जन्म हुआ जो संसार में महर्षि पीपलाद के नाम से प्रसिद्ध हुआ।
अब दोस्तों उनकी बात सुनकर वो घबरा जाती है। वो सोचती है कोई तो आया था मेरे घर में, मुझे छू रहा था। अब दोस्तों जैसे वो घर में जाती है, इधर उधर देखती है तो चारपाई के नीचे जो मुकेश था अभी भी वो सो रहा था घोड़े बेचकर। अब वो झाड़ू लेकर उसे कोसती है और उसके बाद घबराई हुई रहती बुरी तरीके से। पहले तो सोचती है कि जाऊं बाहर शोर मचाऊं और लोगों को बताऊं कि जो चोर है मेरे घर में है, लेकिन फिर वो सोचती है कि लोग इसको बहुत मारेंगे, क्योंकि कुछ दिन पहले ऐसी घटना हुई थी जब एक चोर को पकड़कर गांव के लोगों ने मार ही दिया था।
तो सोचती है कि अभी बहुत मारेंगे और ऊपर से वो अकेले घर में है, रात भर कोई उसके घर में सोया हुआ था उसके कमरे में, तो लोग और भी कुछ सोच सकते हैं, इससे उसकी बदनामी भी हो सकती है। इसीलिए झाड़ू से कोसती है, उठाने का प्रयास करती है कि ये निकल कर यहाँ से भाग जाए, वो शोर क्यों मचाए। तभी दोस्तों वो जैसे उठता है हड़बड़ा के दरवाजे के बाहर निकलता है, लेकिन जैसे निकलता फिर अंदर भाग के आ जाता है। उसके आगे हाथ जोड़ता है, कहता है मुझे बचा लो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, लोग मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। क्योंकि जब वो बाहर निकलता है तो देखता है कि दूर से कुछ लोग लाठी डंडे लेकर आ रहे थे, उसी की तरफ आ रहे थे। वो अंदर घुस जाता है तो जो रूबी थी वो दरवाजा झट से बंद कर लेती है। अब उसे समझ में नहीं आ रहा था वो करे तो क्या करे। फिलहाल बाहर निकलती है तो चार छह लोग, कोई डंडा, कोई लाठी, कोई छुरी, कोई भाला बर्छा, यही सब हाथ में लेकर वहां पर पहुंचते हैं और कहते हैं कि भाभी आपको पता है कोई चोर आया था और इनके घर में रात को तीन लाख रुपए की चोरी करके चला गया है, लेकिन हम लोगों को शक है कि वो यहीं कहीं पर छुपा हुआ है। रूबी कहती है कि अगर आया होगा तो चला ही गया होगा। तो कहते हैं नहीं, जब वो आया था तो एंट्री पॉइंट पर एक सीसीटीवी लगा है जो कि दूर एक ही रास्ता है, एंट्री पॉइंट पर लगा हुआ है। वो आते हुए तो दिखा है, मुंह को अपने गमछे से बांध रखा था, लेकिन वो गया नहीं है और, और कोई रास्ता भी नहीं है कहीं और जाने का, तो यहीं कहीं पहाड़ी पर वो छुपा होगा। लेकिन आज अगर मिल गया तो उसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, और तुम भी देख लेना, ध्यान रखना, जैसे ही आएगा दिखेगा तो शोर मचाना। वो कहते हैं कि भैया जरूर मैं शोर मचाऊंगी। दोस्तों उसके बाद जो है वो लोग चले जाते हैं। अब मुकेश जो है वो सारी बातें अंदर सुन रहा था। जैसे वो दरवाजा खोलती है तो घबरा जाता है कि कहीं ये शोर न मचा दे, वो हाथ पैर जोड़ने लगता है। अब दोस्तों सर्दियों का दिन था, लेकिन फिर भी वो पसीना पसीना हो जाता है। अब रूबी सोचती है कि क्या करूं इसके साथ, उसके समझ में नहीं आता। वो कहती है प्लीज तुम यहाँ से चले जाओ, वरना कोई देखेगा तो तुम्हें तो मार ही डालेगा, मेरे बारे में भी उल्टा सीधा सोचेगा, मेरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, तो तुम यहाँ से चले जाओ। वो कहता है कि नहीं मुझे बचा लो, किसी तरीके से बचा लो, मुझे छुपा लो कहीं भी। वो कहती है तुम्हें कहाँ छुपा लो, मेरे पास दो कमरों का घर है और वैसे भी दिन भर औरतें मेरे पास आती रहती हैं और आज गांव में चोरी हुई है तो दिन भर यही सब बातें चलेंगी, तो तुम तीन लाख रुपए का सामान चुरा लिए फला के घर में।